तो गाइस गर्मी का विस सेम अल इदर है जो दिल्ली में है आया तो मैंने एक अच्छा तरीका ढूंडा है तो उनको ठंडा रखने के लिए थोड़ी देर के लिए ठंडा होएगा फिर वही हो जाना है लेकिन लोग रोटेट यूर फोन नोई जोके डोंट रोटेट इट लोग विकन तो मिलिट गंगा में तुक की लगवागा फोन की एवे एक तंड चल्ड लाक फ्रीज वही होगा फिर यह तो फाइदा आप ते यार स्याप वह बोट भखास करने लग जाओंगा तीरे तीरे जाचने तो मैं सोलो ट्राइलिंग सुरू कर रहूं मैं तोड़ा वखास करना तुरू कर रहूंगा तो मिलते है गाईज यू देखिए यार यू देखिए पिछे देखिए कैसा लगा व्यू मैं तो एक चट्टान पे उदर तोड़ा बीच से साइड में सैबलेगे इदर आ सकता था तो मैं आके बैठ गया उद इदर सेरे को फिलिंग आ रही है तो फेंटास्टिक बाबाबाबाबाई लाउट् है ना सुन्दर ये पीछे पूरा रिचिकेस है और मैं तो अपनी गाड़ी के उपर बैठा हूं भाई हमारी है अपनी कुद के गरीबों की खरीदी हुए है तो बैक कैमरे से मैं आपको पूरा व्यू दिखाने वाला मोई भी एक्ट्वल में जो कि एटी परसेंट रिचिकेस या से दिखाई देता है है ना लाजवाब ये पॉइंट मैं मुझे मिला एक्षिल में जो उस साइड वाला रस्ता था पुलिस वाले इस टाइम पे उस रुप रस्ते को बंद कर देते हैं जाम के कारण उस रोड पे अभी रीसेंट आपने दे काम हो तो क्या करते हैं पुलिस वाले जो यह यह आउटर रोड है यह इदर से आउटर रोड निकलता और यह वापिस वही मिल जाता उसी रोड पर लेकिन 15 किलोमेटर आगे जागे तो इसर देख रहे है कितना ट्रैफिक आ रहा है देखिए एक दो तीन चार बाज चे आर आर नो आर यह गाड़िया आई आई जा रही है ट्रैफिक सारा जो मोस्ट ओफ ट्रैफिक आई उस रोड वाला वो इधर शिफ्ट कर देते हैं यह आला कि बैस इतना है 15 किलोमेटर लंबा पड़ेगा आपको अगर उदर जाएंगे तो हम तो मैं एक बर यार आपको चोटा सा एक दर्शन करा देता हूं वच्छा रहेगा कैसा लग रहा गाइस कैसा नग जा रहा है तोड़ा जूब बढ़ा है यह एक चुल में रिशी केस है यह रिशी केस इसको बोल सकते हैं रिशी केस के बाद जो टुरिस्ट रिशी केस आता है यह वो है यह पूरा रिशी केस दिखता है यहां तो अभी पार्किंग के जगा ही नहीं है यहां तो अभी पार्किंग के जगा ही नहीं है इहां तो जगाही नहीं है काड़ी तो हमको इधर भी पार्क करनी हौई रात कोई करेंगे भाई अभी नहीं है तो रात कोई करने पड़ेगी तो अभी का लगां यार अभी इधर उदर गुमने जाना है अभी कहा लगा हूँ इधर गुशादी तो भाही वापी से में आप इधर कितना सुनौ आज को भाही सब पैक बंक स्टेप भी तो फुल पैक है यार कि दो तीन बार रुप के डालिया में बड़ी चंगा मतलब चंगी अच्छी मेर को एक स्पोर्ट मिल गया है कि अधर तोड़ी पीचरों के लिपता मेरी लग जाती है अब मोड़ गलाएंगा भाही अग्येचे फिर खड़ी करेंगे यहां कि अधर कि अधर कि अधर कि अधर कि माई सब यह जाम बहुत लंबा पिल्कुल पिछे तक गाड़ी लैन लग रही है कि वा मेरा भाई यह वाला रोड़ भी करतिया जाम ट्राफिक नहें कि मैं भी यही से मोड़ना है जाम मिलते हैं है कि अधर कि अधर कि अधर करूँ अधर काड़ी तो भी मुड़ गई और अभी इसी जन्हापे लगा तो वह यह जो तो मैं पीछे आपनी दिख्ष्यों की लगती उगाई की नहीं पर लगा के तो फिर चलते निचे गंग के नारे पैठें एक-दो गनकाई जाए तो फिर जान जी लेटिंगे हैं बैटिंगे हैं बैटिंगे हुझा जाए लोगाई अपने गाड़ी तो लग गई है अब इधर ही खड़ी रखेंगे इसको फिर रात को उद्र पार्किंग वा लगा दूँआ बैसा अपना काम तरीवर ना तो सुरू पर मांगते हैं यार पार्किंग के पूरी रात के घड़ी करने हैं तो चलिए अभी मिलते हैं गाईज आप सही गंगा किनारे है जोन ऊ है अब यह फाईनलिय अभी आगया में एक हानाथ शोरसराव वंत है तो थोड़ा थोड़ा वाद दिरायेगा थोड़ा इनका अएगा थो डर्याध आएगा थोड़ा बिव किया था लेकिन इरी गूर्टिंग केंसल होगी तो मैं तो गाड़ी मिस होने वाला था ले बैड दे तुम तो यह अच्छा लगा मैं आपका बी प्रेंडली निचर अब रूप फुल है तो भाई मैंने अभी ओडर किया काने का मुख लग चुलिया जोरो सोरो से तो आप से अभी अभी के लिए बिदा चाहते हैं लोग गाइज देर इस दा बीविव विव यू पर इस वीडियो में इतना साइद नहीं दिख रहा होगा लेकिन जब अपने आखों से हम देखते हैं तो यह बड़ा ही बड़ा ही प्यारा द्रश्य बड़ा है इस नजारे के साथ हम आज की ब्लोग का एंड करते हैं हाला कि मैं अपने आपको अभी दिखा नहीं सकता है चलमे इदर लाइट कम है जा मैं बैठा हूँ इदर बिलकुल अंदेरा है देखी मेरा आथ कैसा दिख रहा है तो मैं दिखूंगा यह नहीं तो फायदा क्या पिस नहीं तक कोई एक बंदा भी पोचा हो मेरे वीडियो देखके तो भाई आप तो सब्सक्राइब और लाइक करके दरूर जाएए थैंक्यू गाइस